अगर आप यूपी के निवासी हैं और आय जात निवास का ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो आज के इस video में हम आपको बताएँगे कि आप ई डिस्ट्रिक्ट के थ्रू ऑनलाइन आवेदन कैसे कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपना सर्च ब्राउज़र ओपन कर लेना है और सर्च बॉक्स में ई डिस्ट्रिक्ट टाइप करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का डैशबोर्ड्स आएगा। इसमें आपको सबसे फर्स्ट वाले लिंक पर क्लिक करना है, ई डिस्ट्रिक्ट उत्तर प्रदेश। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस तरह का डैशबोर्ड्स ओपन होकर आएगा, जिसमें हमें सबसे ऊपर कई ऑप्शंस देखने के लिए मिलेंगे। यहाँ से हम सिर्फ यूपी के लिए ही ऑनलाइन कर सकते हैं, यह बात आप ध्यान में रखिएगा। इसमें हमको सबसे पहले आना है ई डिस्ट्रिक्ट लॉगिन वाले ऑप्शन पर। इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने लॉगिन टू डिस्ट्रिक्ट का ऑप्शन आएगा। यहाँ पर हमें सेलेक्ट लॉगिन टाइप में सीएससी या ई डिस्ट्रिक्ट यूजर ऑप्शन रखना है। आप अपना ई डिस्ट्रिक्ट का यूजर नेम और पासवर्ड फिल कर लेंगे। उसके बाद कैप्चा फिल करेंगे और फिर सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का डैशबोर्ड ओपन होकर आ जाएगा, जिसमें आपको सबसे पहले ऑप्शन मिलेगा प्रमाण पत्र। यहाँ से आप जाति प्रमाण पत्र हिंदी में, जाति प्रमाण पत्र इंग्लिश में और आय प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, विकलांग प्रमाण पत्र, हैसियत प्रमाण पत्र online कर सकते हैं। तो इस video में हम आपको सबसे पहले जाति प्रमाण पत्र के बारे में बताते हैं कि जाति प्रमाण पत्र आप कैसे ऑनलाइन करेंगे। इसमें जाति प्रमाण पत्र का दो ऑप्शन दिया गया है, तो आप उसको सबसे पहले समझ लीजिए। अगर आपको उत्तर प्रदेश सरकार का जाति प्रमाण पत्र बनवाना है तो आप जाति प्रमाण पत्र हिंदी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अदरवाइज अगर आपको भारत सरकार का जाति प्रमाण पत्र बनाना है तो भी आप यहीं से आवेदन कर सकते हैं। उसके लिए आपको जाति प्रमाण पत्र अंग्रेजी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। बट जब भी आप इसका प्रिंट आउट निकाल लेंगे वेरिफिकेशन के बाद, तो आपको डिस्ट्रिक्ट मैनेजर का मोहर और सिग्नेचर करवाना होगा, तब वह भारत सरकार का जाति कंप्लीट हो जाएगा। हम आपको उत्तर प्रदेश सरकार का बनाकर दिखा देते हैं जाति प्रमाण पत्र। इसके लिए हम जाति प्रमाण पत्र हिंदी वाले लिंक पर क्लिक करेंगे। अभी हमारे सामने कुछ इस तरह का डैशबोर्ड ओपन होकर आ गया है, जिससे आपको फिल करना है। इसमें आपको सबसे ऊपर लिखा हुआ मिलेगा जाति प्रमाण पत्र हेतु आवेदन पत्र, मतलब यह जाति प्रमाण पत्र के लिए आवेदन पत्र ओपन हो गया है। अभी उसके नीचे आने पर आपको दो ऑप्शंस मिलेंगे, ग्रामीण या नगरीय। आप जिनका भी जाति प्रमाण पत्र online कर रहे हैं वह गांव के एरिया से बिलोंग करते हैं या नगर के एरिया से, वह जिस भी एरिया से बिलोंग करते होंगे आपको उन दोनों में से सेलेक्ट कर लेना है। अगर गांव से होंगे तो ग्रामीण, नगर से होंगे तो आप नगरी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है प्रार्थी का नाम हिंदी में। आपको यहाँ पर एप्लीकेंट का नाम हिंदी में टाइप करना है। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है प्रार्थी का नाम अंग्रेजी में। यहाँ पर आपको एप्लीकेंट्स का नाम इंग्लिश में टाइप करना है। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है पिता या पति या संरक्षक का नाम। यहाँ पर आप किसी भी मेल का फिल कर रहे हैं या फिर आप किसी बच्ची का फिल कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको पिता का ऑप्शन रखना होगा, आप यहाँ पर पिता का नाम फिल करेंगे। इसके अलावा अगर आप मैरिड महिला का जाति प्रमाण पत्र online कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको पति वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। अदरवाइज माता पिता दोनों की अनुपस्थिति में आप संरक्षक के ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर आप पिता या पति का नाम हिंदी में फिल करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है माता का नाम। यहाँ पर आपको माता का नाम फिल कर देना है। आप जिसका भी जाति प्रमाण पत्र online कर रहे हैं उनके माता का नाम आप यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है एड्रेस के लिए। नेक्स्ट ऑप्शन मकान नंबर, यहाँ पर आपको मकान नंबर फिल कर लेना है। नेक्स्ट ऑप्शन मोहल्ला या पोस्ट, यहाँ पर आपको मोहल्ला का नाम फिल कर लेना है। ऐसा कि अगर आप ग्रामीण में भरेंगे तो आपको गांव का नाम फिल करना होगा। उसके बाद जिला आपका ऑटोमेटिक सेट रहेगा। नेक्स्ट आपको अपना तहसील सेलेक्ट कर लेना है, आप जिस भी तहसील से बिलोंग करते हैं। उसके बाद अस्थायी पता, अगर आपका प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों सेम है तो आप इस चेकबॉक्स पर क्लिक करेंगे, अदरवाइज आप इसे अलग से फिल कर लेंगे। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है आपको अपना मोबाइल नंबर फिल कर लेना है। उस मोबाइल नंबर पर आपका एप्लीकेशन नंबर मैसेज में चला जाता है। उसके बाद आपका प्रमाण पत्र का प्रारूप हिंदी में दिया हुआ है क्योंकि हमने जाति प्रमाण पत्र हिंदी वाले ऑप्शन पर क्लिक किया था। नेक्स्ट आपको अपनी जाति सेलेक्ट कर लेनी है। आप S T, S C, O B C जिस भी कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं आप उसे सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद फिर नेक्स्ट ऑप्शन आता है उपजाति, यहाँ पर आप अपनी उपजाति सेलेक्ट कर लेंगे जो भी आपका होगा। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है प्रमाण पत्र बनवाने का कारण। यहाँ पर आप जिस भी काम के लिए जाति प्रमाण पत्र online करवा रहे हैं आप वह रीजन यहाँ पर डाल लेंगे। मान लीजिए स्कॉलरशिप के लिए या फिर आपने एडमिशन के लिए करवाया या आपने किसी भी फॉर्म को फिल करने के लिए किया है तो आप वो ऑप्शन यहाँ पर डाल लेंगे। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है क्या इससे पूर्व जाति प्रमाण पत्र जारी हुआ है, यहाँ पर आप नहीं रखेंगे। नेक्स्ट आवेदन शुल्क का भुगतान कर दिया गया है, यहाँ पर आप हाँ ऑप्शन रखेंगे। इसके बाद राशन कार्ड संख्या या परिवार आईडी, यह वैसे भी जरूरी नहीं होता है। अगर आपके पास राशन कार्ड या परिवार आईडी है तो आप यहाँ पर उसका नंबर फिल कर लेंगे। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है संलग्नक शीर्षक। यहाँ पर आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे, जैसे कि आपको अपना फोटो अपलोड करना है। यहाँ पर हम सबसे पहले फोटो अपलोड कर लेते हैं। यहाँ पर आपको फोटो ऑप्शन रखना है। उसके बाद चूज फाइल ऑप्शन पर क्लिक करके आप डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद अपलोड ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ से अभी आपका देखिए फोटो अपलोड हो चुका है। अभी नेक्स्ट आपको सेकेंड डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। इसमें अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आप आधार कार्ड अपलोड कर सकते हैं। अगर आधार कार्ड नहीं है तो आप गांव से बिलोंग करते तो आप परिवार रजिस्टर की नकल भी अपलोड कर सकते हैं या, या प्रधान से लेटर पैड लिखवा कर अपलोड कर सकते हैं या स्व प्रमाणित घोषणा पत्र भी अपलोड कर सकते हैं।
जो भी आपके पास होगा आप उसे अपलोड कर लेंगे। उसी तरह अगर आप टाउन से बिलोंग करते तो आपके पास परियर स्टेट नकल शायद न हो तो उसके लिए आप अपने पार्षद या वार्डन से एक स्वप्रमाणित घोषणा पत्र बनवा करके उसे अपलोड कर लेंगे। अभी हम फोटो और स्वप्रमाणित घोषणा पत्र अपलोड कर चुके हैं। अगर आपने ये गलती से अपलोड कर दिया है, किसी और का है या कुछ भी गलत डॉक्यूमेंट्स है, तो आप इस चेक बॉक्स पर क्लिक करके इसे रिमूव भी कर सकते हैं, क्योंकि बाद में फिर आप इसे चेंज नहीं कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ कैप्चा फिल कर लेना है और दर्ज करे ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने आवेदन संख्या आ जाएगा, आप इस आवेदन संख्या को नोट कर लेंगे। तो इसमें यहाँ पर नीचे तीन ऑप्शन दिए गए हैं, दर्ज करें, आवेदन संशोधित करें, वापस। अगर आपको लगता है कि आपने इसमें कोई भी गलती कर दी है तो आपको आवेदन संशोधित वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करके इसमें चेंजिंग कर सकते हैं। उसके बाद अदरवाइज अगर आपको पेमेंट करना है तो आपको इस दर्ज करे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद सहज की आईडी लॉगिन करने के लिए आप सर्च बॉक्स में सहज टाइप करेंगे। उसके बाद आपको सबसे फर्स्ट वाले लिंक पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको यूज़र नेम और पासवर्ड फिल करके लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपका सहज का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको इस डिस्ट्रिक्ट वाले पेज पर आना है और इस दर्ज करे ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट आपको यहाँ पर अपना पिन फिल कर लेना है, जो भी आपका वैलेट पिन होगा पेमेंट के लिए। नेक्स्ट आपको अपना सहज का लॉगिन पासवर्ड फिल कर लेना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन अपना मोबाइल नंबर फिल कर लेना है। उसके बाद आपको इस पे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको अपना पेमेंट कंप्लीट कर लेना है। अदरवाइज अगर आप किसी का भी पेमेंट करना भूल गए हैं या फिर सेशन एक्सपायर हो गया है तो उसके लिए यहाँ पर एक ऑप्शन है पेंडिंग एप्लीकेशंस, आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कास्ट, इनकम, डोमिसाइल सभी ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो आप जिसका भी पेमेंट नहीं किए हैं यहाँ इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो उनका डिटेल्स ओपन होकर आ जाएगा। आप जिसका भी पेमेंट नहीं किए हैं तो उनके आवेदन संख्या वाले लिंक पर क्लिक कर लेंगे और यहाँ से आप उनका पेमेंट कंप्लीट कर सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आपको चेक करना है कि आप किसका किसका आजाद निवास बन गया है तो आपको यहाँ पर इस ऑप्शन पर आना है, इनबॉक्स वाले ऑप्शन पर, और यहाँ पर सेलेक्ट सर्विस, इस इस ऑप्शन में आपको कास्ट, इनकम, डोमिसाइल या अदर्स जो भी है वह सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद इस शो वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जिसका भी बना रहेगा यहाँ पर सबका नंबर शो करेगा। आपको इस एप्लीकेशन नंबर वाले लिंक पर क्लिक करना है और यहाँ से आप उनका प्रिंट निकाल सकते हैं। उसके बाद अगर आपको किसी का स्टेटस चेक करना है कि यह आवेदन अभी कहाँ तक है तो उसके लिए आपको इस स्टेटस रिसिप्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक सर्च बॉक्स ओपन होकर आएगा। आपने जिसका भी फॉर्म फिल किया है उसका एप्लीकेशन नंबर आपको मिला था, वह नंबर आपको यहाँ पर फिल कर लेना है। उसके बाद आपको दर्ज करे ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको स्टेटस मिल जाएगा कि आपका आवेदन अभी तक कहाँ पर है, या जिसके भी पास होता है, लेखपाल के पास, एसडीएम के पास, उनका नाम भी शो करता है। तो इस तरह से आप आयजात निवास ऑनलाइन कर सकते हैं, उसका पेमेंट कर सकते हैं और उसका प्रिंट भी निकाल सकते हैं। आपको तहसील वगैरह में कहीं भी जाने की कोई भी ज़रूरत नहीं होती है। तो आज के लिए बस इतना ही। अब हम मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट video में। अगर आपको हमारा ये video पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।